क्या आपने खुद की रीडिंग रीडिंग ठीक आती है? अ, कृतिका, मैं अपनी खुद की रीडिंग नहीं करता अब। अब मैं एक ऐसी ऑलमोस्ट एक ऐसी स्टेट में हूँ कि मैं टैरो जो है अब कहीं ना कहीं सिर्फ लोगों के लिए ही जो रिक्वेस्ट करते हैं सिर्फ उन्हीं के लिए मैं टच करता हूँ, क्योंकि अब मैं भविष्य के बारे में बिल्कुल कुछ जानने के लिए उत्सुक नहीं हूँ। मेरे लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो ये मोमेंट में रहना है, क्योंकि अगर मैंने जो है कार्ड्स के थ्रू अपने इस क्षण के अलावा अगर जो है मैं अगर सोचता हूँ तो वो मैं जो है अपने पाथ से जो है डिविएट होता हूँ, मैं अपने पाथ से भटकता हूँ। तो आपका शायद प्रश्न ये है कि आपकी खुद की रीडिंग ठीक आती है, तो कुछ ऐसा समझिए कि ना वो मेरी रीडिंग है, ना मैं क्लेम करता हूँ कि मैं जो कहता हूँ वो हंड्रेड परसेंट ट्रू है। मैं सिंपली जो है एक मीडियम की तरह हूँ और जो मेरे को प्योरिटी के साथ जो मुझे मैसेज लगता है उसको मैं शेयर कर देता हूँ, मैं उसकी जिम्मेवारी नहीं लेता। उस वक्त उस क्षण में जो भी अंदर से मैसेज आता है मैं उसको बहुत प्योरिटी के साथ उसको शेयर कर देता हूँ और इंटेंशन यही होती है कि कैसे जो है दूसरे को हेल्प हो जाए, कैसे जो है दूसरे को रास्ता दिख जाए, कैसे जो है आपकी लाइफ का जो अंधेरा जो है वो छट जाए। तो इस बात पे मैं एक छोटा सा एक ना मूवी का एग्जांपल देना चाहूँगा आपको। एक अंग्रेजी की मूवी आई थी मैट्रिक्स, जिसमें कियानू रीव्स हैं और वो एक बहुत बड़ी स्पिरिचुअल मूवी है। उसका एक सीन है जहाँ पे जो है, जो उनके नियो के जो गुरु हैं मेटामॉर्फोसिस, वो उनको बोलते हैं कि नियो तुम चूजन वन हो, तुम, तुम वो व्यक्ति हो जो सबको रास्ता दिखाओगे। और नियो इस बात पे हमेशा जो है डाउट करता था। नियो कहता था कि मुझे नहीं लगता, मैं बहुत नॉर्मल लगता हूँ, मैं सिर्फ, मैं जैसे सब लोग हैं मैं वैसा ही हूँ, मेरे अंदर कोई स्पेशल बात नहीं है। तो मेटामॉर्फोसिस जो उसके गुरु हैं उसको एक ओरेकल के पास लेके जाते हैं। ओरेकल दूसरे शब्दों में टैरो कार्ड रीडर भी कह सकते हो आप, कि जो भविष्य बताते हैं। तो जब वो उनको उसके उनके पास लेके जाते हैं तो ओरेकल जो है उनकी तरफ देख के जो है सीधा ही बोल देते हैं कि, कि तुम्हारे गुरु जो हैं वो गलतफहमी में है, तुम जो है you are not the one, तुम चूजन वन नहीं हो और तुम्हारे गुरु को जो है गलतफहमी हुई है। तो नियो ने कहा हाँ मैं भी तो यही कह रहा हूँ, लेकिन वो मेरी बात सुनते नहीं।
तो खैर ओरेकल बोलती है कि मुझे तुमसे यही कहना था, अब तुम जा सकते हो। बाहर जो है उनके गुरु वेट कर रहे होते हैं, गुरु के साथ जो है वो चले जाते हैं। जब वो लिफ्ट में वापस जा रहे होते हैं तो नियो जो है उनको बोलता है कि देखिए मुझे आपको बताना है कि ओरेकल ने मुझे क्या बोला है। तो मेटाफॉर्सिस जो उनका गुरु का नाम है, वो बोलते हैं कि वहीं रुक जाओ, कुछ मत बोलना, जो तुम्हें ओरेकल ने बोला वो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे लिए है, वो मेरे लिए नहीं है। और जो तुम्हें सुनना चाहिए था तुमने वो ही सुना, तो इसकी चिंता मत करो कि उन्होंने सही बोला गलत बोला। उन्होंने जो बोला ये अभी इस परिस्थिति, इस मोमेंट की बात थी और ये जरूरत थी, तो इसकी चिंता छोड़ दो कि उन्होंने क्या बोला। मुझे पता है कि मैं क्या, मेरे अंदर क्या क्लैरिटी है, और ओरेकल जानती है कि उसने जो करा, उसको डिवाइन ने जो करवाया उसने करवाया। और आगे जाके जो है नियो को जो है रियलाइजेशन होती है कि वो जो है वो वन है, वो द ब्लेस्ड वन है। शायद उसका सारा प्रोसेस ये था कि उसके भीतर जो है एक अहंकार ना पैदा हो जाए, और इसी कारण से जो है उसके अंदर जो है वो जो एक Enlightenment की जो घटना है वो नियो के अंदर घटती है। तो इसलिए जब जो कृतिका का प्रश्न है कि क्या मैं अपनी खुद की रीडिंग ठीक आती है, क्या मेरी खुद की रीडिंग ठीक आती है, तो मुझे कोई परवाह नहीं है उसकी, मैं कोई क्लेम नहीं करता। मैं बस उस मोमेंट के हिसाब से जो बेस्ट होता है, जो मेरे को उस वक्त डिवाइन की जो इंस्ट्रक्शन होती है, जो डिवाइन का मैसेज होता है, उसको बस, बस आप लोगों के साथ जो है शेयर कर देता हूँ। और कैसे आपको जो है रास्ता दिखाना है, कैसे आपको गाइड करना है, सारी इंटेंशन ये होती है। ठीक है।